नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका मेरे चनलर पर मैं हूँ पिंकेश और आज हम लोग बात करने वाले हैं IDFC First Bank के बारे में तो basically हमने इस पर बहुत सारे वीडियोस पोस्ट किये हैं और कई हमारे subscriber कई बार गोलते हैं हरी चीश पर उसका थोड़ा बहुत analysis चाता है तो यहाँ पर मैं वीडियोस लेकर आता हूँ आपके लिए तो यहाँ पर हमने fundamental analysis शेयर किया आपके साथ में quarter 3 FY20 के results या फिर वेदर नातन जी ने जो अभी stake sale किया था वो भी हमने शेयर किया है साथ ही साथ हम लोगों ने आपको Yes Bank और IDFC First Bank का comparison बताया था और हमाई subscribers की demand के हमने आपको यह भी बताया था कि क्या IDFC First Bank, SDFC Bank बन सकता है क्या तो पूरा calculations करके मैंने आपको इस channel के अंदर में video post किया था और सब पे काफी अच्छे views मिलेते और हर एक video के साथ में views बढ़ते चले जा रहे है तो I guess this channel is the best channel जहाँ पर आपको IDFC First Bank के बारे में सब कुछ पता चलता है यह मैं अपने बारे में नहीं कह रहा हूँ मेरे subscribers के बारे में कह रहा हूँ कुछ basic चीजों पर ध्यान रखते हैं और यहाँ पर उन्होंने exchange filing की है IDFC First Bank ने exchange filing की है दो exchange filing की बात करेंगे एक 9 April की है और एक 10 April की है एक में credit rating है तो दूसरे के अंदर में उन्होंने कुछ figures disclose किये है recent में मैंने एक video post किया था SDFC Bank का जहाँ पर उन्होंने exchange filing के तहद अपने deposits और अपने advances के बारे में बताया था साथी साथ अपने कासा के बारे में भी disclosers दिये थे जो कि unaudited थे तो similarly यहाँ पर IDFC First Bank ने भी disclosers दिये है तो मुझे लगा कि आप लोगों सामने इसको लेकर आना चाहिए because आपको एक plain word में मैं आपको बता देता हूँ plain sentence मैं आपको बता देता हूँ कि ये figures काफी अच्छे लेकिन एक चंता की बात है जिसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा so we'll discuss about the Kasa, Kasa Ratio we'll also discuss some figures which is not available लेकिन quarter 3 FY20 की जो figures है वो मैं आपके सामने लेकर आऊँगा और थोड़ा तो मैं इसके अंदर में अपना opinion view डालूँगा यहाँ पे मेरा कोई stake नहीं है पहले ही बता देता हूँ अगर आपका निवेश करने का, average करने का mood बनता है तो पूरी responsibility आपकी है मेरी कोई responsibility नहीं है जब December में मैंने इसका पहला video post किया था तब मैंने दो quarters यहाँ पे रुकने के लिए बोला था and हो सकता है कुछ लोग रुके होंगे लेकिन still if they are invested तो आज मैं पहले ही बता देता हूँ वीडियो की शुरुआत में बता देता हूँ चिंता की बात नहीं है लेकिन जो negative बात है वो तो मैं आखरी में बताऊंगा दोस्तो और ऐसा नहीं कि आप पूरा का पूरा forward करके आखरी में पहुँच जाएंगे okay guys so let's start सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँगा इनके कासा की तो देखे दोस्तों इनका कासा आप latest इस बड़ा वाला जो है सरकल यहाँ पे देख रहे है तो 16,204 करोर का यह कासा है and it's got improved to 20,758 करोर so there is a growth of 28% तो Q on Q basis पे if you see 28% का कासा इनका improve हुआ है that means यहाँ पे bank की branches बढ़ रही है bank की reach बढ़ रही है customers add हो रहे है तो यहाँ पे saving account जादा खुल रहे है current account जादा खुल रहे है दोस्तों आप देख सकते है जब relationship establish होता है किसी bank के साथ में तो आप वहाँ पे loan देते है तो आप चाहते है कि इस particular बंदे का account भी इसी bank के अंदर में खुले तो जैसे ही loan आता है उसी bank account में जाके जमाँ होता है and वहाँ से loan के जो transactions वगरा वो बंदा करेगा पैसे withdraw करेगा तो यहाँ bank में कुछ न कुछ पैसा रहेगा यह retail banking का mastery यह retail banking का mastery वैद्यानातन जी को पहले से experience है ICICI bank में वो काम कर चुके है और loan बाटते समय वो capital first में जैसी growth उन्हों ने दिखाई थी वो यहाँ पर पूरा का पूरा काम आ रहा है यहाँ एक army बना दी है because हर एक बंदे का mindset जो है अभी वैद्यानातन जी जैसा चलता है अगर हम लोग बात करते हैं इनके kasa ratio की तो जी हाँ kasa ratio इनका kasa मतलब current account saving account और क्योंकि current account saving account में कुछ ज़्यादा interest नहीं देना पड़ता है current account में तो देना ही नहीं पड़ता है saving account में 3-4% है दोस्तों तो ऐसे case के अंदर में kasa ratio देखना important हो जाता है यानि कि current account saving account का total कितना है divided by total deposits, total deposits 10,000,000,000 करोड रुपे की है उसमें से 3,000,000,000 करोड रुपे अगर kasa है तो इसका मतलब 30% इनका saving account current account में पैसा पड़ा है इसका cost of fund बहुत कम है और यही पैसा अस्तिमाल किया जाया अगर loan देने में तो ऐसे कि इसके अंदर में काफी अच्छा return आ सकता है काफी अच्छा net interest margin बढ़ सकता है अगर kasa ratio बढ़ता है तो इसका direct impact आता है net interest margin पे जो की difference between the cost of funds incurred by the bank है और rate of interest charged by the bank है तो दोस्तो kasa ratio important हो जाता है देखे दोस्तो इनका kasa ratio 24% था quarter 3 FY20 December 2019 में और दोस्तो यह improve हो गया है 32% तो there is a very good improvement पर दोस्तो improvement यहाँ पे क्यों आया है इसको अच्छी तरह से देखे नीचे में आप arrow देखेंगे वहाँ पर देखे certificate or deposits यहाँ पर certificate or deposits इनके जो है कम हो गया है और आप देख सकते है there is a reduction of 75% in the certificates of deposits तो आप kasa लेते है उपर and उसके नीचे आप लेते है डिवाइट करने के लिए total deposits और total deposits यहाँ पर कम हुए है and इसकी ओज़र से आपको kasa ratio जो है improve होते हुए दिख रहा है total deposit मलब certificate of deposits यहाँ पर कम हुए है तो इस बात को आप थोड़ा घ्यान रखेंगे लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे है kasa ratio इस बहुत ही बढ़िया है और काफी कम समय के अंदर में इन्होंने इसको अचीव किया है अगर हम लोग बात करेंगे जब इनका merger हुआ था 8% पर इनका kasa ratio था to be exactly 8.60% screen के अंदर में आपको दिखा होगा शायद और वो बढ़ते बढ़ते 24 तक लेकर आया है 6-7 quarters के अंदर में 32% तक लेकर आया है ये है खुबसूरती जब आप किसी ऐसे management को रखते हो जो experience है जो practically उस चीज को कर चुका है चलिए दोस्तों काम करते हैं हम देख लेते हैं इन लोगों का total deposits में से core deposits कैसा है अब तक हमने कासा ratio देखा तो अब हम उस कासा के अंदर में यानि current account saving account के अंदर में fixed deposit जो लोग bank के अंदर में रखते जिसको term deposits कहा जाता है उसको भी add कर देते ये हो गए core deposits ये हो गए जो जनता ने पैसे bank के अंदर में विश्वास करके रखे है तो दोसको total deposits में से ये जो core deposits है आप देखेंगे पहले 43% था अभी वो improve होकर होगा है 52% तो यहाँ पर improvements दिखते हैं इसलिए इस bank पर कई लोगों का विश्वास है आप देखेंगे कई लोगों ने shares को नहीं बेचा आप वेदेनातन जी ने जब stake sale किया 10% यह down हो गया लेकिन वापस यह improve हो गया अगर आप बात करेंगे इस bank के बारे में results अच्छे नहीं आए इन्होंने 1200 करोर कट provision किया लोगों ने उसको positive लिया अगर हम बात करेंगे recent के कुछ 15-20 दिनों में हर एक बंदा जो IDFC bank के बारे में कुछ जानता नहीं इसका management नहीं जानता इसको किसी तरह से track नहीं किया है यही कहता था 10 रुपे इसका rate आ जाएगा भई आने दो और add कर लेंगे हम लोग हमको पता है इसके अंदर किस तरह की खूबी है bank के अंदर में किस direction के अंदर में जा रहा है और यह एक long term investor की पहचान होती है कि उसको पता है कि किस parameters के अंदर में bank को हमें judge करना चाहिए तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते है 52% यान्ने bank improvement में अगर मैं yes bank की बात करूँ तो हो सकता है कुछ लोग off end हो जाए यहाँ पर जब उनका सेप्टेबर 2019 का जब मैंने result दिखा तो कासा का slight improvement हुआ था मामूली सा improvement ऐसा लग रहा था मानलो उन्होंने जबर जस्ती improve करने के लिए छोटा सा improvement वहाँ पर दिखाया हो और उस समय कई लोग भाया यह जाएगा वापस से जो है चर्ट पड़ेगा 400 तक चले जाएगा और उसके बाद जब उनका quarter 3 FY20 का result अनाउंस हुआ तो जितना IDFC first bank का market cap नहीं उतना तो उनका एक quarter का loss आ गया उनके सभी ratio से धराशा ही दिखे तो ऐसा लग रहा था भाई बैंक में चल क्या रहा था इसी चीज़ का वेड चल रहा था खैरान IDFC first bank ने अभी S bank के अंदर में 250 crores invest किये है और हो सकता है जो उनको 25% free के share बेचने वाले होंगे तो शायद उसने बेच भी दिए होंगे तो ये कापी अच्छे profit के अंदर में वो वाले investment से पैसा cover कर लेंगे ऐसा लगता है अभी सारे 1200 crore रुपे का जो उन्होंने एक provision किया था quarter 3 FY19 के अंदर में वो किया था Vodafone idea के उपर बे और ये जबुरत नहीं थी करने की वो पैसा दे रहे थे कुबाल मंदन बिल्ला ने ये कह दिया था कि हो सकता है उनको business find up करना पड़े तो ये हो सकता है quarter 4 FY20 के अंदर में वो लोग reverse करे या फिर आधा reverse करे तो यहाँ पर profit की possibilities यहाँ पर बढ़ जाती है दोस्तो बात करते है कुछ ऐसी figures जो exchange filing के अंदर में latest figures audited figures हमारे पास में available नहीं है तो quarter 3 FY19 की हम लोग figures लेते हैं 31 December 2019 की तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा net interest margin और दोस्तो यह लगातार improve होते होते आप देखे 3.86% पर पहुँच चेके और दोस्तो यह बहुत ही अच्छा figure आप किसी भी analyst से बात करेंगे बड़ी सी बड़ी बैंकों को आद रेखेंगे SDFC, ICICI या फिर access तो यहाँ पर आपको यह debt interest margin काफी अच्छा लगेगा 3.86% this is the strength of the bank की यहाँ पर क्योंकि यह लोग retain loans जादा दे रहे हैं तो rate of interest से जादा चार्ज करते हैं और क्योंकि इनकी ratings अच्छी है पहले सी अच्छी इनकी ratings है तो इसकी ओज़से इनको cost of funds बहुत कम पे मिलते हैं कासा improve होते जाता है तो इनकी net interest margin बढ़ती चले जाती है this is a plus point that I want to highlight in every bank analysis मैं इसको highlight जरूर करता हूँ यह बहुत important रहता है अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं के GNP और NPA की तो यह figures जो है यह भी पुरानी figures है लेकिन आपको जहें revise हो जाना चाहिए GNP आपको इसका देखेगा 2.83 पर और आप इसका NNPA देखेंगे याने की net NPA तो यह देखेगा 1.23 पर हलाकि आप देखेंगे कि इसमें आपको net NPA जो है कम होते हो दिखा है तो यहाँ पर provisions उन्होंने properly किये है तो यह जो है थोड़ा सा जो है negative point है लेकिन आप देखेंगे legacy problems यहाँ पर ज़्यादा है rather than जो management नया वाला है वैदनातन जी का वाल जो management आया है उसका problem कम और legacy problems याने की IDFC bank का यह problem ज़्यादा देखता है क्योंकि उनका exposure था telecom के अंदर में या फिर island FS के अंदर में तो यह provisions करते करते यहाँ पर पहुचे है अब दोस्तों इनको मिली latest rating के बारे में हम लोग देख लेते हैं तो तीन ratings हमारे पास में crystal की available है तो दोस्तों देखते हैं सबसे पहले इनका जो fifth deposits है वहाँ पर इनको rating मिली है FAA stable की तो यह उनको assign हुई है नई ratings तो वैदेनरतन जी ने CNBC में कहा था कि अच्छी rating मिलेगी और disclose नहीं कर सकते तो बहुत ही शांदार rating है high safety वाली rating है और दो ratings इनकी tier 2 bonds पर यावरम का है certificate or deposits पर इसको reaffirm किया है crystal ने AA stable पर A1 plus पर तो यह काफी अच्छी ratings है दोस्तो इतनी प्यारी ratings है तो इनको obviously आगे भी funds मिलते रहने वाले है दोस्तो अब बात करते है जो कह रहाता मैं शुरू सही एक negative चीज या फिर जो है एक छोटा सा drawback यहाँ पर देखने को मिल रहा है वो tier 1 capital के अंदर में देखने को मिल रहा है इनकी tier 1 capital थी December 2019 की 13.28% तो दोस्तो यहाँ पर आपको tier 1 capital थोड़ी गटते हुए देखे की 13% यह कम नहीं है यह कम है लेकिन कम नहीं है इसका मतलब यह है कि if you see the other banks तो आपको यहाँ पर 17-18% जो है बड़ी बड़ी बैंकों में आपको दिख जाएगा तो यहाँ पर improvement लाने की जरुवत है तो maybe यहाँ पर कोई QIP round करे इसको जो है improve करने की कोशिश करे तो yes यहाँ पर थोड़ा सा problem है लेकिन इतना जादा नहीं है कि bank की solvency में issue है statutory limit जो है ओ 9% की है यहाँ बैंक में देखा था उनके latest जो अच्छे आकड़े थे वहाँ पर 11% था कहीं पर तो वहाँ पर आप देखोगे दोस्तों तो उसकी comparison में 11-11-11% वह comfortable माना जाता था उसके साब से यह 13% है तो yes, this point is middle problematic यहाँ पर जो है improvement लाने की बहुत जादा जरुवत लगती है अब दोस्तों सब चीजे घुम फिरकर जो है आती है shares पर तो हम देख लेते हैं इसके shares का किस तरह का performance रहा है तो यह रहा का date, 9 April का date को आप देखेंगे 22 rupees का है, एक week के अंदर में there is a return of 6.5% in one month there is a loss of 33% एक तिहाई जो है इसका share कम हो गया है एक महीने के अंदर में और हम बात करते हैं एक साल के अंदर में तो दोस्तों एक साल के अंदर में लगबक 60% यह down हुआ है if we talk about 5 years तो में इसका maximum period यहाँ पे ले लिया listing वगएरे का, यहाँ देख सकते हो 70% यह share down हुआ इसका highest गया था 83.40 पर, दोस्तों अभी यह share 22 रुपे पर available है तो काफी जादा यह share गिरा है और जिसने इसको 83 वगएरे पे खरीद रहा होगा तो यह अपने portfolio को देखकर बहुत जड़ा निराश होगा लेकिन दोस्तों fundamentally यहाँ पर हमको लगता है कि bank strong है, weak नहीं है लेकिन कुछ समय जो है अभी आया, जो आप देख रहे है 22 मार्स से जिस तरह का समय चल रहा है लोगडाउन का, तो bank के NPS पर यह असर डालेगा ही अगर हम बात करते हैं आगे April का वहरा पूरा लोगडाउन है में में भी हो सकता है, लोगडाउन यह आ जाए तो यहाँ पर यह bank के performance पर तो असर डालनी वाला है तो यह यहाँ पर नहीं बलकि बजाज finance का share आग गिरते हुए दिख रहे है तो अगर हम बात करें कि जो lockdown आया था, उसके बाद में जो बजाज finance जिस तरह से गिर रहा है coronavirus की वज़े से, उतना गिरावट हमको IDFC First Bank में नहीं दिख रहा है because there is a backing of the deposits there is a backing of the विश्वास on the banking sector दोस्तों अगर हम इनकी wholesale funded assets को देखते है तो ऐसे case के अंदर में हमको reduction देखने को मिला है आप देख सकते है इनकी जो पहले 56,665 करोर्स की total wholesale funded loan book हो से थी funded मतलब security based तो आप देख सकते हैं हमाँ पे 29% का reduction आया है आप देख सकते हैं corporate loans के अंदर में 45% का reduction यहाँ पर उनने किया है infrastructure में 33% तो आप देख सकते security deposits के अंदर में 35% and there's an addition in the financial institutions group तो यहाँ पर जो बड़ी-बड़ी financial institutions है जहाँ पर NPA के chances कम होते हैं तो वहाँ पर यहाँ देखेंगे की wholesale funded book जो है बड़ी है और दोस्तों आप देख सकते है कि यहाँ total जो है 29% के करीब-करीब जो है reduction हुआ है तो जैसा इनका कहना था retail book के लोग बढ़ाने वाले है wholesale कम करने वाले है तो यहाँ पर total मिला कर अगर हम देखें तो retail book आ गया है 60% of the total funded assets तो एक सही direction के अंदर में जा रहे है पहले यह around 49% था retail book यहाँ पर आ गया है 60% तो that is really very good एक और चीज़ मैंने इनकी exchange filing में देखी थी उनका liquidity ratio काफी improve वा तो short term जो भी funds हो सकता है कि क्यों lockdown चलता है तो लोग पैसा निकालने के लिए आए बाहार ATM से पैसा निकाले या फिर funds transfer कर से save banks के अंदर में डाले तो यह liquidity ratio जो है उनका काफी अच्छा दिखा मुझे तो वहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है around 114% का liquidity ratio उनका कुछ 140% I am not sure about how much is the figure वो मुझे अच्छा दिखा then इसके बाद में इनका priority sector lending यह यहाँ पर जो है इनका buyouts है काफी कम भी हुआ है तो that is again में कुछ है काफी अच्छा दिखा दोस्तों तो यहाँ पर overall मुझे तो यह positive लगता है और अगर आप इसके अंदर में निवेश करना चाहते तो कर सकते है diversification का principle आप यहाँ पे follow कीजिए बाकी जगर पे भी आप निवेश कर रहे होंगे मुझे ऐसा लगता है साथी साथ आप SIP mode को follow करे थोड़ा थोड़ा करके निवेश करे हो सकता है कई लोग ऐसे mentality वाले रहते है कि एक लाग पर पढ़ा दो पुरा एक लाग पर डाल दो अपनी कैश पुरी खतम कर तो बहुत पैसा मिलने वाला है तो हर एक के अलग अलग strategy हो सकती है मेरी strategy वैसी नहीं है तो you have to put the small small amount every month keeping your necessary cash with you and हो सकता है इससे भी अच्छी आपको opportunity अगले quarter में मिले लेकिन अगर एक दो positive news आना शुरू हो जाती है दोस्तो तो यहाँ पर आपको improvements counter के अंदर में दिखेंगे और हो सकता है दोस्तो कुछ समय के बाद में जब इनके बाकी जो problems है वो खतम हो जाती है या फिर जो है इनो government की बहुत ज़्यादा रियायत आ जाती है उस sector के अंदर में economic revival जो है fast तरीके से उनलग जाता है तो ऐसे के इसके अंदर में base यहाँ पर बन चुका है foundation यहाँ पर बन चुका है इसका फाइदा इस bank को जरूर होने वाला है दोस्तो इसके बारे में आपके भी विचार हो सकते हैं मैं चाहूँगा कि या comment करके आप विचार करें कि किस तरह की और observations है आपकी IDFC First Bank के बारे में वीडियो में कोई चीज छोटी है तो अगर आप उसको दर्शाना चाहते हो तो वो भी आप नीचे comment करके बता सकते हैं दोस्तो इसी तरह के और वीडियो से मैं लाता रहूँगा मैं बस आपसे ये चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को शेर करें और हमारे subscribers count का जो next challenge है उसको जो है योनो पूरा करने में हमारा पूरा से योग दे तो दोस्तो इसी तरह से आते रहेंगे, मिलते रहेंगे धन्यवाद